तो यहां पर हमारी चोखट बन करके विल्कुल तयार होगी है नमस्ते दोस्तों कैसे हैं आप वल्कम तो माई चैनल हिम्राइट कल्चर दोस्तों सुबे के 8 बजे हैं और मैं हूँ आज अपनी लाश्ट वाली गौसाला में आज हमारे यहां पर लकडी की चोखट बनाने का काम होगा तो कुछी देर बाद हमारी मिस्त्री चोवट्टा से पहुंचनी वाले हैं तब तक हम उनका यहां पर सटप तयार करेंगे जिसमें लकडी का चिरान होगा और लकडी की फिनिसिंग होगी यह बन रहा है हमारा शेटा पर और अब उपर से इस पर लगाएंगे तकता यह लेकी जा रहा है दोस्तों सुबह के दस बज गए हैं और अभी तक हमारी मिस्त्री जी यहां पर पहुंचे नहीं है उन्होंने काफी दूर से आना है लगए 40 किलोमेटर दूर से और मैं उनका लगातार यहां पर सुबह से इंतजारी कर रहा हूँ पर चुक्त बनाने का काम होगा दोस्तों धोपर की 11 बज गये हैं और हमारी मिस्त्री जी भी यहां पर पहुंच गये हैं चौबट्ता से यह हमारे मिस्त्री जी आभी पहुंचे कि मैं ले जाता हूं समान कोई नहीं कोई नहीं नहीं कोई नहीं नहीं कोई दिखिजिए भुले नहीं कि यहां से ताला गया दा देगे घर से और शीरा नीचे हमारे मिस्तिसाबी पहुच गये हैं और हमारे यहां पर काम इक्साथ हो जा है कि दोस्तों यह हमारे चोखट का यह उपरी हिसा बन गया है और यह लगेगा हमारे एक जो चोखट होगी उसके उपर और यह हैं चोखट से फिट की हमारे मिस्तिजिया आए हुए हैं चोबटा से काफी फिमस हैं चोबटा किस्व में स्पेसल मिस्ति हैं काफी अच्छा काम करते हैं लकड़ी का ओल इन वन गिवान बनाने हो चाए किस्या बनाने हो सोपे बनाने हो केबल बनाने हो चाए चोखट बनाने हो चाए मकान की दरवाजे बनाने हो तो हमारे मिस्तिजिया वन काम करते हैं तो आज हमारे प क्राम कर देए है तो दोस्तों फैनली हमारी एक चोखट बन करके तयार हो गी है मिस्तिरी जी ने लग बगद दो घंटे में एक चोखट बनाई बहुत ही फास्ट और इस प्रकार से हमारी चोखट बन गी है फिट चोड़ी और शेफिट लंबी बहुत इसांदार और अब हो रही है इसकी सेटिंग तो दोस्तों हमारा यह चोखट एक बन करके तयार होगी है यह दूसरी नमबर की चोखट है और पहली नमबर की अब बनेगी तो इसकी जो हमने चोड़ाई की है तो धाइ फिट है और तो यहां पर हमारी चोखट बन करके विल्कुल तयार होगी है और यह हमारे मिस्तिजी मिस्तिजी इतर देखो कि अधिक्यों इसके आने जाने ख़ड़ाओं के देख लो आप इसको बन कर दो इस देख लो हमारी हमारी दूसरी चो में चोखट है वह भी बन करके तयार होगी है इसकी लंबाई 6 फिट दो इंच है और चोड़ाई पूरे 3 फिट तो यह हमारी मीन चोखट हो जाएगी कम्रे तो दोस्तों सामके छे बज गये हैं और लगातार हम काम करने पर लगे हुए हैं मिष्ट्री जी ने अभी तक दो चोब गटें बना दी हैं और अब लाग काम उनका किर्की का रह गया है और आज ही वो इस काम को सहथ खत्म कर देंगे तो दोस्तों सामके साली छे बज गये हैं और आज के काम की चूटी करते हैं आज सुबेश वो साम तक हम लगातार चोखट बनाने पर मिष्ट्री के साथ हलपरी करते रहें तो यही काम करके आज का दिन मेरा बीतित हुआ है दोस्तों आज के विलोग को इतना ही रखते हैं करें दोस्तों पर तक आपना ख्यान रखें जे भारत जे बतार आज करते हुआ है अ